हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं एक बार फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ, जिसमें हम आप लोगों को बताएंगे क्लास टेंथ से सामाजिक विज्ञान जो है उससे चैप्टर टू के, यानी भारत में जो राष्ट्रवाद है उस चैप्टर के बहुविकल्पीय प्रश्न और उनके आंसर्स बताऊंगा। दोस्तों अगर आपको कहीं भी हिंदी में प्रॉब्लम हो रही है तो उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और एसएसटी के भी अब आप लोगों को रेगुलर वीडियोज हम अवेलेबल कराने की पूरी कोशिश करेंगे। तो देखिए आगे कैसे क्वेश्चंस हैं, आप लोग उनके आंसर करिए, नहीं हो पा रहे हैं तो हम आंसर आपके साथ में बताएंगे। तो आइए देख लेते हैं दोस्तों जल्दी से। तो पहला क्वेश्चन दिया है, गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरुद्ध निम्न में से किस वर्ष में राष्ट्रव्यापी आंदोलन चलाया था? ऑप्शन ए 1917 में, ऑप्शन बी 1918 में, ऑप्शन सी 1919 में, ऑप्शन डी 1920 में। तो आप लोगों को आंसर करना है। तो इसका जो आंसर है वो सी ऑप्शन है, यानी 1919 ईस्वी में गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरुद्ध राष्ट्रव्यापी आंदोलन चलाया था। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है 1919। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, असहयोग खिलाफत आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? असहयोग खिलाफत आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? मार्च 1920 में, जनवरी 1921 में, अप्रैल 1920 में, फरवरी 1921 ईस्वी में। इसका आंसर करिए जल्दी से। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो बी ऑप्शन है, जनवरी 1921 ईस्वी में असहयोग खिलाफत आंदोलन प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट, बारदोली किसान आंदोलन का संबंध निम्न में से किस नेता से है? क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, बारदोली किसान आंदोलन का संबंध निम्न में से किस नेता से है? पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी, सेकंड ऑप्शन दिया है जवाहरलाल नेहरू, थर्ड लाला लाजपत राय और जो फोर्थ ऑप्शन है वो सरदार पटेल है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो सरदार पटेल होगा, यानी डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव पारित किया था? उन्नीस सौ उनतीस में किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव पारित किया था? A option Lahore, B Nagpur, C Delhi, D Lucknow. तो जो इसका आंसर होगा दोस्तों वो ए ऑप्शन होगा, यानी लाहौर में। नेक्स्ट, वंदे मातरम गीत के लेखक निम्न में से कौन हैं? A Iqbal, B Rabindranath Tagore, C Maithili Sharan Gupt और डी हैं बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। तो इसका जो आंसर होगा वो डी है दोस्तों, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी वंदे मातरम गीत के लेखक हैं। नेक्स्ट, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? साबरमती आश्रम, पोरबंदर, खेड़ा या सूरत।
तो साबरमती आश्रम, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य जो केंद्र था वो साबरमती आश्रम था। नेक्स्ट, साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1922, 1924, 1926 या 1928? तो जो साइमन कमीशन था वो 1928 ईस्वी में भारत आया था। नेक्स्ट, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन हैं? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या जवाहरलाल नेहरू? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो हैं वो इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट, साइमन कमीशन का विरोध करते हुए निम्नलिखित में से कौन पुलिस की लाठियों से शहीद हुए थे? मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले, देशबंधु चितरंजन दास। तो लाला लाजपत राय जी यानी बी ऑप्शन है वो, लाला लाजपत राय जी साइमन कमीशन का विरोध करते हुए पुलिस की लाठियों से शहीद हो गए थे। नेक्स्ट, गांधी जी ने डांडी यात्रा की थी, किसके लिए की थी? रॉलेट एक्ट के विरोध में या क्रिप्स प्रस्ताव के विरोध में या उत्तरदायी शासन की स्थापना हेतु या नमक कानून तोड़ने हेतु? तो नमक कानून तोड़ने हेतु गांधी जी ने डांडी की यात्रा की थी। नेक्स्ट, गांधी जी ने नमक सत्याग्रह कहाँ प्रारंभ किया था? पोरबंदर, डांडी, वर्धा, चंपारण। तो इसका जो आंसर है वो बी ऑप्शन है, डांडी में गांधी जी ने नमक सत्याग्रह प्रारंभ किया था। तो दोस्तों ये थे आल बहुविकल्पी प्रश्न। अगर आप लोगों को अंडरस्टैंड नहीं होता है, कहीं हिंदी है या एसएसटी में बहुत से भी, तो कहीं से भी आप कोई भी डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.